ग्रंथों में लिखा गया है कि यदि मनुष्य मौन रहना सीख लें तो उसके अधिकांच समस्याई स्वयम ही समाप्त हो जाती है और सत्य में मौन में बड़ी शक्ती होती है बड़ा बल होता है किन्तु वो बल किस काम का जो समय आने पर आपके काम ही ना है क्या सदा मौन रहना उचत है नहीं इतिहास साक्षी है संसार में अधिक विबदाएं इसलिए आई क्योंकि समय पढ़ने पर मनुष्य उसका विरोध नहीं कर पाई मौन रहे यदि मौन रहना शस्त्र है तो उसका सही समय पर उपयोग करना भी आवश्यक है यदि आकारण मौन रहोगे तो बुरे तत्व उससे सहमती समझ लेते हैं फिर धीरे धीरे वो आपका स्वभाव बन जाता है आपका अभ्यास हो जाता और पिर आपका व्यक्तित्व एक साधारण से पाशान के बाती बन जाता है अपनी वानी का आवश्यक्ता पढ़ने पर सदुपियोग कीजिए वानी को कब वश में रखना है और कब मौन नहीं रहना है इससे भी अधिक महतोपूर्ण है ये समझना कि उसे कब तोड़ना है रद हे रद